आपको याद होगा कुछ दिन पहले एक्ट्रेस रश्मिका मंदाना का एक डीप फेक वीडियो वायरल हुआ था और एक इमेज भी वायरल हुई थी डीप फेक जो कि सारा तेंदुलकर की थी, जिसमें वो शुभमन गिल के साथ नजर आ रही थी। दरअसल ओरिजिनल जो फोटो थी वो सचिन तेंदुलकर के बेटे और सारा तेंदुलकर की थी, लेकिन उसे मॉडिफाई ऑल्टर किया गया था। अब सचिन तेंदुलकर का एक डीप फेक वीडियो वायरल हुआ है जिसपे उन्होंने रिएक्ट किया है। इस वीडियो के बारे में थोड़ा सा आपको बता देते हैं। दरअसल जो ये वीडियो है इसमें सचिन तेंदुलकर की आवाज को डब करके और उसमें छेड़छाड़ करके उन्हें किसी एप्लीकेशन को प्रमोट करते हुए दिखाया गया है। उनके इंटरव्यू के साथ छेड़छाड़ की गई है और ये डीप फेक वीडियो बनाया गया है। सचिन तेंदुलकर ने इस वीडियो पर रिस्पॉन्स देते हुए लिखा है कि ये काफी डिस्टर्ब करने वाला है और टेक्नोलॉजी का मिसयूज हो रहा है। मेरा अनुरोध उन सभी से है, लोगों से है जो ये वीडियोस देख रहे हैं कि इसे रिपोर्ट करें। और वो ये भी लिखते हैं साथ में कि सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को भी अलर्ट होना चाहिए और रिस्पॉन्सिव होना चाहिए। इस तरीके की जब कोई कंप्लेंट आती है उनके पास तो उसको एड्रेस करना चाहिए सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को। आपको बता दें कि ये डीप फेक का जो चक्कर है ये काफी लंबे समय से चल रहा है और इसकी वजह से सेलिब्रिटीज को काफी नुकसान हो रहा है। उनके डीप फेक वीडियोस बनाए जाते हैं और फिर उन्हें सोशल मीडिया पर सर्कुलेट करके उनकी इमेज को खराब करने की कोशिश की जाती है।